जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। देखिए दोस्तों, जैसा कि बहुत सारे स्टूडेंट की तरफ से रिक्वेस्ट भी आ रही थी मेरे पास कि CSAT की आंसर की जारी की जाए। मैंने अपने चैनल पे, हमने अपने चैनल पे अब तक CSAT की आंसर की नहीं जारी की थी। तो दोस्तों, इन सब के बीच मैंने जो विश्लेषण किया, जो हमारा विश्लेषण हुआ, उसमें विश्लेषण में कई कई ऐसी बातें भी सामने आई है कि जो कि हैरत अंगेज़ करने वाली है। बहुत ज़्यादा हैरत अंगेज़ नहीं, क्योंकि तमाम लोगों का मैंने CSAT, तमाम लोगों से मैंने सुना भी था कि थोड़ा सा टफ आया, लेकिन जब CSAT का मैंने खुद विश्लेषण किया और तमाम लोगों से उसकी आंसर की मैंने मैच करवाई, तो बहुत सारे लोग जो अपनी साठ क्वेश्चन, पैंसठ क्वेश्चन बता रहे थे, वो खिसक के पैंतीस क्वेश्चन, अड़तीस क्वेश्चन, इवन तैंतीस से भी नीचे चले आए। यानी इनका फर्स्ट पेपर तो बहुत अच्छा हुआ, सौ, एक सौ पाँच, नब्बे, लेकिन CSAT में पास होने तक के लाले पड़ गए हैं। तो निसंदेह दोस्तों, CSAT की ये मेरिट निश्चित रूप से फर्स्ट पेपर को प्रभावित कर जाएगी, यानी मेरिट को प्रभावित कर जाएगी, क्योंकि CSAT में अगर आप पास नहीं होते हैं, तैंतीस क्वेश्चन नहीं सही होते हैं माइनस मार्किंग के बाद सब कुछ लेके, तो फर्स्ट पेपर में सेलेक्ट होने से भी कोई फ़ायदा नहीं। आइए दोस्तों, एक बहुत ही सटीक मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ कि बहुत ही सटीक आंसर की CSAT की आप तक पहुँचाई जाए। बावजूद इसके कुछ एक क्वेश्चंस में अगर थोड़े डाउट हो सकते हैं, मुझे कमेंट के द्वारा उन क्वेश्चंस के डाउट को जरूर अवगत कराइएगा ताकि मैं उनको आप पुनः विश्लेषण करूँ। तो आइए दोस्तों, आगे चलते हैं, हम लोग CSAT पे देखते हैं। यूपी पीसीएस का जो CSAT का एग्जाम हुआ, यानी जनरल स्टडी सेकेंड पेपर। यहाँ देखिए, ये पहला क्वेश्चन है, जो स्त्री सूर्य भी न देख सके। एक तो आयोग की ये गलती, फर्स्ट पेपर में भी हिंदी की गलती, कहीं कुछ वाराणसी को उल्टा पुल्टा लिखा, बड़ोदरा को उल्टा पुल्टा लिखा इन लोगों ने, मात्रा कृषि में बड़ी की मात्रा लगाई, तमाम तरह की गलतियाँ <clears throat> रही सही कसर यहाँ पूरी कर दी। असूर्यम पश्या नहीं बल्कि असूर्य पश्या होगा। हालांकि आयोग के अनुसार इसका सही उत्तर वन का सी होना चाहिए, भले ही वैसे ये गलत लिखा है, लेकिन असूर्य पश्या। दूसरा अज्ञ, अज्ञ का अर्थ क्या है? जो कुछ भी नहीं जानता हो। नेक्स्ट है प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किस वाक्य में होगा? तो ये डी है, क्योंकि इसमें क्यों लगा हुआ है। यहाँ देखिए, या अगर इसकी हम लोग बात करें ये वर्तनी अशुद्ध, अशुद्ध वर्तनी की, तो फर्स्ट पेपर में भी आपने देखा होगा अघो, जो अधोषित है उसको अघोषित लिख दिया इन्होंने। अशोधित, अशोधित मृत्यु दर, अशोधित ये जन्म दर का शायद फर्स्ट पेपर में आप लोगों ने देखा होगा, तो उसकी जगह फर्स्ट पेपर में भी उन्होंने अघोषित लिखा होता। तो यहाँ भी दधीची को इन लोगों ने दघीची ऐसे बस मात्रा है, पर ये प्रिंटिंग की मिस्टेक है। जिस पेपर, जिस प्रेस में ये सब छपा हुआ है वहाँ की ये बहुत बड़ी मिस्टेक। आने के बाद से कॉपियों की जांच नहीं की गई और इस कारण से ये गलतियाँ ज़्यादा हो गई हैं। तो वैसे तो इसमें अगर दधीची ये होगा तो सब सही है, लेकिन जैसा इसमें लिखा हुआ है उस अनुसार पहला सही होना चाहिए, नहीं तो बाकी सारी की वर्तनी शुद्ध है। चलिए उसे मृत्युदंड की सजा, ये दोनों ही दंड और सजा समानार्थी शब्दों का प्रयोग हुआ है यहाँ पे। खड़ी बोली हिंदी का अन्य सही, इसका सही उत्तर बी है। सातवां का सही उत्तर जो क्रिया भी हो रही है, अपूर्ण वर्तमान। चरण कमल में कर्म धारण्य समास है। नयन नेधन अन, ये गद्यांश था, गद्यांश के आधार पर प्रश्न था, बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आया था गद्यांश वाला, काफ़ी चीज़ है ध्यान रखिए। हिंदी के प्रश्न इजी आए थे और ये कम्युनिकेशन संचार वगैरह के भी प्रश्न थोड़े इजी थे, बाकी प्रश्न कठिन कहे जा सकते हैं। खैर, सबसे प्राचीन वीरता कौन कौन सी है? तो ये गद्यांश के आधार पे युद्ध वीरता, युद्ध वीरता ये इसका सही उत्तर डी। बारहवां का सही उत्तर ए, तेरहवां का सही उत्तर भी ए, चौदहवां का सही उत्तर डी। आप यहाँ मैचिंग करा लीजिएगा। सोलहवां मृषिण का विलोम है, ये भी आयोग ने गलत, इन चारों में से को, कोई भी नहीं है। बड़ा र लिखा हुआ है, रू रुक्ष, जबकि रुक्ष होता है यानी छोटा रू होता है। तो ये अगर हिंदी की बात करें, हिंदी में शुद्धता रहनी चाहिए। पता नहीं आयोग कैसे अपने हिंदी वाले अन्य एग्जाम्स लेगा जब इतनी हिंदी में मिस्टेक इन दोनों पेपरों में हो गई। खैर, तो ये र बड़ा हुआ है, फिर भी आयोग को इसे आप देखते हैं क्या हो सकता है। अगर कंप्लेन गई तो निश्चित रूप से, अगर आंसर की, की कंप्लेन गई तो निश्चित रूप से इसे बाहर, इस क्वेश्चन को बाहर करना पड़ेगा, क्योंकि हिंदी की शुद्धता के कारण ये गलत है। बड़ा रू नहीं, र नहीं होता बल्कि छोटा र होता है, यानी छोटा रू, तो रुक्ष है। खैर, आयोग इसका सही उत्तर बी ही माने तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि मैक्सिमम लोगों ने इसका सही उत्तर बी लिखा होगा। सोलहवां का सही उत्तर बी है, ये भी द्विज है। सत्रहवां का श्याम हंसता है, ये इस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। निम्नलिखित में तद्भव शब्द है, तो तद्भव शब्द कौन सा है? चौदह। पगड़ी रख घी चख, मतलब अपनी इज्जत निर्लज होके मांगना। व्योम, व्योम का पर्यायवाची नहीं है पीयूष, बाकी सब अंतरिक्ष व्योम का पर्यायवाची है। इंग्लिश देखिए, इंग्लिश के क्वेश्चन बहुत लोगों ने कहा कि टफ आए थे। मेरा अपना विश्लेषण कहता है कि इंग्लिश के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ नहीं थे। अगर आप ठीक ठाक से इंग्लिश यहाँ क्वेश्चन देखें तो इंग्लिश के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहे। जैसे पहला है कि change the following sentence into into complex sentence, without your help he can do nothing. तो इसमें जाहिर सी बात है without your help he can do nothing, ये अनलेस में तब्दील होता है। अनलेस you, unless का एक ही ऑप्शन ही है, इसके रूल्स होते हैं। तो ये रूल जो है ये अनलेस की तरफ जाते हैं, अनलेस का एक ही ऑप्शन है, तो सही उत्तर बी हो जाएगा। The boys ran round the tree, कई सारे लोगों ने नाउन भी कहा था, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, चूंकि ये विशेषता बताया, लेकिन ध्यान रखिए ये राउंड एडजेक्टिव, आप भी ये बात जानते हैं, ये थोड़ा सिंपल है। Change the following sentence into indirect, the teacher said be quiet boys, अर्थात टीचर क्या करेंगे, आग्रह करेंगे। टीचर ने कहा, टीचर आदेश तो देंगे नहीं कि जैसे ही वहाँ पे क्लास टीचर जो इस और स्टूडेंट के बीच का ये जो कम्युनिकेशन होना चाहिए ये किस तरह का होना चाहिए, ये कम्युनिकेशन एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग का होना चाहिए। तो यहाँ जब आप चेंज करते हैं तो अर्ग का प्रयोग होता है। The teacher urged the boys to be quiet, जितना मैं समझ पाया सही उत्तर सी है।
Complete the sentence with suitable alternative. The son asked his mother if he might go out. आप लोग पढ़े होंगे पुरानी फिल्मों में, कभी-कभी आप लोगों ने देखा होगा जब किसी को फ़ोन करते हैं तो क्या कहते हैं, could I talk to him. तो ऐसे ही यहाँ पे माइट का, मे नहीं बल्कि माइट का प्रयोग होगा। चलिए नेक्स्ट है, it is difficult for me to part with my belonging. ये बिलोंगिंग के साथ विद का प्रयोग होता है, इतनी तो समझ आपको होनी चाहिए। बिलोंगिंग के साथ विद का प्रयोग, पूरे ये विद टू ये सब एक पूरा का पूरा आपको ये पढ़ना चाहिए, पूरा का इसका पूरा एक सिनेरियो होता है, इसका पूरा मेथड होता है, वो मेथड से आप लोग रूबरू रहिए। हर एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाते हैं। Pick out the synonym of, हाँ ये question erudite from the following, तो ये क्वेश्चन अगर आपको आएगा तो कर पाएंगे, इसका एकेडमिक उत्तर होगा। तो ये क्वेश्चन अपने आप में टफ हो सकता है। छब्बीसवां, change the following sentence into passive voice. Who killed the snake, by whom was the snake killed. काफ़ी सिंपल है ये। Fill in the blanks with the correct. I try to help him to the best of my ability. ये pronunciating to the best of my ability. चलिए पैराग्राफ जो पूछा गया था, ऐसा नहीं कि पैराग्राफ बहुत ज़्यादा टफ था, पैराग्राफ से परे होके भी आप इसका देखिए, ये जो क्वेश्चन पूछे गए थे, देखिए उनतीस से तैंतीस, कोई ज़रूरी नहीं कि आप पैराग्राफ पढ़ के ही उसका, सॉरी पैराग्राफ तो पढ़ के उत्तर देना ही होता है, पैराग्राफ पढ़ें, लेकिन काफ़ी व्यवहारिक क्वेश्चन आए हुए थे। जैसे मैं आपको दिखाऊं, the best way to win a friend is to avoid, क्या है? एम्बिग्यूटी इन स्पीच, यानी अस्पष्टता, स्पीच में अस्पष्टता हटाइए, यही कोई पैराग्राफ में लिखा भी हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा ये टफ था। While talking to an uneducated person we should use simple word, जाहिर सी बात है। ऑर्डिनरी स्पीच, कई लोग ऑर्डिनरी स्पीच कह रहे हैं, देखिए ऑर्डिनरी नकारात्मक शब्द है कि वो ऑर्डिनरी ये व्यक्ति के लिए आता है, अरे वो बड़ा ऑर्डिनरी पर्सन है, बड़ा ऑर्डिनरी है। और सिंपल पर्सन यानी सकारात्मक, सिंपल पर्सन यानी उसकी बात, उसकी टैलेंट की बात की जा रही है, उसकी बड़ाई की जा रही है, और ऑर्डिनरी मतलब उसकी नकारात्मक भावना। तो यहाँ पे है सिंपल वर्ड, सी सही उत्तर। If one uses the same style of language with everyone one sounds foolish, ठीक, ये तो साफ पैराग्राफ में लिखा ही हुआ है। नेक्स्ट है speech becomes a curse if it creates misunderstanding, ये भी पैराग्राफ से एकदम साफ झलक जाता है। चलिए नेक्स्ट है speech is a gift if it, तो ये जो उनतीसवां है इसी का अपोजिट है, ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ध्यान रखिए ये इसका उत्तर जो सी में आप लोग देख रहे हैं एम्बिगुअस, इसका मतलब महत्वाकांक्षी, और यहाँ पे एम्बिग्यूटी मतलब अस्पष्टता। तो if speech is a gift if it communicates our meaning clearly to our fellows. आप चारों पढ़ के देखिए, इन सब क्वेश्चंस का उत्तर सब ऑप्शन पढ़ के देना होता है, तो आप चारों क्वेश्चन पढ़ के देखिए। Speech is a gift, speech एक उपहार है यानी सकारात्मक, क्रिएट्स कंफ्यूजन, ये ऑप्शन गलत है। बिकम एम्बिगुअस महत्वाकांक्षी, ये भी गलत है। इज यूज लाइटली, ये भी गलत, बी सही उत्तर है।
चलिए, जब फ्रेज पायरिक विक्ट्री, ये बहुत आसान क्वेश्चन नहीं कहा जा सकता, stand for victory at a high cost. चलिए, choose the word which is opposite in meaning to venerate. Venerate का मतलब होता है सम्मानित करना और ये है निंदा करना। तो अंग्रेजी के जो भी ये क्वेश्चन यहाँ आपको सात आठ दिख रहे हैं उसमें पाँच, चार पाँच क्वेश्चन ऐसे हैं जो ईजी थे। दो क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन तो हमेशा टफ रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी अंग्रेजी के और क्वेश्चन आपके सामने नहीं, नहीं बस अंग्रेजी समाप्त हो गई। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का अंग नहीं है? इसका सही उत्तर है जीवन मूल्य एवं दृष्टि। सैंतीसवां, कौन सी विशेषता सामाजिक रूप से वंचित व्यक्तियों के लिए उचित निर्णय लेने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो यह है परानुभूति। किसी संगठन में अधिकारी तथा अधीनस्थों के मध्य नियमित अंतरक्रिया का सबसे बड़ा लाभ यह है कि यह प्रभावी निर्णय निर्माण निर्माण को सुगम बनाती है। अड़तीस का सही उत्तर सी, ये उनतालीसवां का सही उत्तर सी, चालीसवां का सही उत्तर है सी। तो ये सब कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा आसान थे, लेकिन इसमें देखिए छत्तीसवां आसान था, सैंतीसवां थोड़ा टफ हो सकता है, लेकिन अड़तीसवां, अड़तीसवां इतना टफ नहीं था। इसके अलावा उनतालीसवां चलिए ठीक है, लेकिन चालीसवां भी आसान था। ये सब थोड़े रिपीटेड क्वेश्चन भी थे, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ के जाने चाहिए थे। मैंने भी टेलीग्राम पे इसके, इस पीडीएफ को शेयर भी किया था मैंने। खैर आइए मैथ्स के क्वेश्चन। मैथ्स के क्वेश्चन ठीक ठाक थे, जिनको मैथ्स आती है वो तो कर पाए होंगे, जिनको नहीं आती है उनके लिए मैथ्स टफ रहा होगा। लेकिन अन्य क्वेश्चन थे जिससे तैंतीस नंबर पाया जा सकता था। <clears throat> अगर आपने ठीक ठाक क्वेश्चन किए होंगे, मैंने देखा, मैंने यहाँ तक देखा लोगों ने पैंसठ क्वेश्चन, चौंसठ क्वेश्चन किया है, लेकिन वो खिसक के तैंतीस नंबर, चौंतीस नंबर। अगर आप तैंतीस प्लस है तो भला है आपका, ताकि आप पास तो कम से कम हो गए। इकतालीस ये सॉल्व करने पे सही उत्तर सी आ रहा है, बयालीसवां का बी है। आप लोग मिलाते जाइएगा अपने, कोई भी डाउट होगा तो मुझे यहाँ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। तैंतालीसवां का सही उत्तर डी, चौवालीसवां का सही उत्तर आएगा ए। देखिए इसकी डिटेल मैं अभी नहीं आपको दे रहा कि ये आप सॉल्व कर, क्योंकि जिनका मैथ्स है जो सॉल्व किए होंगे वो तो निकाल ही चुके होंगे, और जो लोग नहीं सॉल्व किए होंगे तो एक सेपरेट मैं वीडियो बना दूंगा इसके लिए, मैथ्स वगैरह के लिए, ताकि वो लोग इसको देख लेंगे, क्योंकि ये वीडियो लंबा हो जाएगा अदरवाइज। क्योंकि आपको इसमें मिलाना है कि आपके कितने सही हैं। यहाँ अभी मैं ये पूरा पूरा ऐसा नहीं है कि मैं आपको पेपर सॉल्व, मिलाइए कि कितने सही हैं। प्रेमचंद्र का प्रत्येक उपन्यास एक दिन में पढ़ा जा सकता है, ये तो उपरोक्त में से कोई नहीं। छियालीसवां, <clears throat> सफलता के लिए शिक्षा अनिवार्य है, शिक्षा सफलता की कुंजी है। इसमें मुझे डाउट लग रहा है। डाउट कैसा कि हो सकता है कि सफलता के लिए शिक्षा अनिवार्य है, लेकिन क्या वाकई में शिक्षा के बिना सफलता प्राप्त नहीं की जा सकती? ये भी एक प्रश्न है कि अगर कोई व्यक्ति शिक्षित नहीं है तो क्या वो सफल ही नहीं हो सकता, अपनी ज़िंदगी में सफल नहीं हो सकता? क्या वो व्यक्ति बिना पढ़ा लिखे? तो ये एक व्यक्तित्व की भी बात हो रही है। तो मुझे इसका प्रश्न ये डाउट लग रहा है, या तो ये दोनों ही सही होगा तब ये व्याख्या करेगा, या तो डी होगा। Let us consider कि आयोग क्या डिसाइड करता है, या तो इसका सही उत्तर ए होगा, अदरवाइज डी होगा। आयोग के ऊपर छोड़ते हैं।
लोहा एक सस्ती धातु है, यह क्या है? अलंकारिक परिभाषा। कुर्सियों का टांग, अरे कुर्सियों का टांग नहीं, टांगे होती है। आयोग कब समझोगे आप आयोग? कुर्सियों की टांगे, ये <clears throat> प्लूरल है, बहुवचन है, उच्चारण में भी तो ध्यान रखें, कुर्सियों की टांगे। खैर, पिछला हिस्सा तथा सीट में विभाजन क्या है? भौतिक विभाजन। कुर्सी एक भौतिक वस्तु है। ये दोनों आप सॉल्व करेंगे, संभव मान इसका होगा, आप डायरेक्ट यहाँ से देख लीजिए 85, ये काफ़ी आसान है, ठीक है। कितना होगा? 85। ऐसे प्रश्न में आपको ये सॉल्व करना होता है, यानी यहाँ रख के पुट करके देखना होता है। खैर, पचासवां का सही उत्तर है सी, समचतुर्भुज वाला। इक्यावन का उनके वक्र पृष्ठों का अनुपात under root two is to one होगा। ये कमरे की लंबाई बारह चार तीन, इधर चौदह बारह पंद्रह और इधर पंद्रह मीटर लंबी छड़ है, तो इसका सही उत्तर होगा दो। तिरपन माध्य पूछ रहा है, माध्य सही उत्तर नाइन ए। निम्नलिखित में कौन सा कक्षागत संप्रेषण में सम्मिलित नहीं है? अनौपचारिक संप्रेषण। ये सब रिपीटेड क्वेश्चन थे। किस उद्देश्य हेतु वृत्ताकार संचार सर्वाधिक उपयुक्त है? सूचनाओं के सक्षम अंतरण। ये थोड़ा टफ हो सकता था। पचपनवा, सुनने को सर्वाधिक अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है, जो हम सुनते हैं उसका अर्थ निकालने में प्रयुक्त एक प्रक्रिया के रूप में। ये सही उत्तर है छप्पन का बी। सत्तावन, प्रतिक्रिया देने से आप क्या समझते हैं? एक संदेश के प्रति आपकी समझ की पुष्टि। अगर आप प्रतिक्रिया तभी देंगे जब वो संदेश को समझ जाएंगे, तो ध्यान रखिए ये होता है असल कम्युनिकेशन संचार के पूरे होने का तरीका। अट्ठावन, तो ये दस अभाज्य संख्याओं की माध्यिका और माध्य पूछ रहे हैं, capital M is less than M. उनसठ का सही उत्तर सेवन है, यानी सी। आप इसका बहुलक निकालेंगे पता चलेगा आपको। <clears throat> साठवां, एक पाई चित्र में विभिन्न मदों का अनुपात किसके समानुपाती होता है? तो अंशों के वक्र चापों की लंबाई के। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। जो संबंध तीन और ग्यारह में है वही संबंध सात और किस में होगा? तो इक्यावन में होगा। कैसे, जरा सोचिए डिटेल में, इसके बारे में हम लोग जरूर चर्चा करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रीय संप्रेषण का एक प्रकार है? तो पार्श्विक संप्रेषण। बासठ का सही उत्तर ए। तिरसठ का सही उत्तर है ए, प्रोफेसर शर्मा ने अपना व्याख्यान कक्षा में दिया। हाव भाव द्वारा संप्रेषण और शाब्दिक व्यवहार है, ये भी आसान सा क्वेश्चन था, रिपीटेड था। पैंसठवां है कि कौन सा एक संप्रेषण का रूप नहीं। अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ये संप्रेषण वाले पढ़ लिए होते, मैंने भी इसको अपने यूट्यूब ये टेलीग्राम पे भेजा था पूरा सब एक जगह कलेक्शन करके, वहाँ से पंद्रह सोलह क्वेश्चन हूबहू पूछ लिए गए हैं। अगर पढ़ लिए होते तो पंद्रह सोलह क्वेश्चन ऐसे आए होते जिसके गलत होने की संभावना शून्य हो जाती। खैर, निम्नलिखित में से कौन सा एक संप्रेषण का रूप नहीं है? तो ये है मनोरंजक उपन्यास पढ़ना।
किसी कोड में यदि इसका सही उत्तर होगा सी यानी छियालीस। सड़सठ का सही उत्तर आप देखिए, यह एक पुरुष को अपने पति से परिचित कराते हुए एक स्त्री ने कहा कि उसके पिता के भाई मेरे दादा के इकलौते पुत्र हैं। यह स्त्री किस प्रकार उस पुरुष से मेरे दादा के इकलौती यानी वो उसकी बहन, तो स्त्री किस प्रकार पुरुष से है? बहन, बहन है। अड़सठ का सही उत्तर होगा ए यानी अट्ठारह सौ इक्कीस। उनहत्तर का जो लुप्त संख्या है वो अट्ठाईस है। आप लोग देखिए ये काफ़ी ईजी है, आप लोग यहाँ देख सकते हैं सीरीज इधर गई है, सीरीज इधर गई है। चलिए लेफ्ट साइड में दो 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 तीन ऐसे इंक्रीमेंट आप देख रहे हैं। चलिए यदि किसी ये आप देख लीजिए पूरा का पूरा एक से छब्बीस तक होता है, ए बी सी डी, ये आप लोग यहाँ पे, ये भी काफ़ी ईजी है। सही उत्तर है सत्तर का बी। इकहत्तर का आठ मित्र एक पार्टी में मिलते हैं, mean seven plus six plus five plus four, ये इसका मेथड होता है अट्ठाईस। हाथ मिलाना कितने लोगों कितनी संख्या है तो ये अट्ठाईस है। कुछ भाषाएँ सीखने में कठिन होती है, संस्कृत एक कठिन भा, एक भाषा है, अतः संस्कृत सीखने में कठिन है। इसमें कौन सा तर्क दोष निहित है? तो यहाँ तो मुझे कोई नहीं दिख रहा है कि इसमें कोई तर्क दोष इसमें यहाँ पे जो है वो निहित है। चलिए एक निश्चित कूट में पैन को इकतीस, ये भी उल्टा कर दीजिए, आप एक एक मिला लीजिए तो आपका सही उत्तर सैंतीस होगा बी। संप्रेषण के प्रक्रम में अंतिम चरण, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। प्रतिपुष्टि, किस, किसी संगठन में वह संप्रेषण जो अधीनस्थों को लक्ष्यों को निर्दिष्ट करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो ये क्या है? अधोगामी संप्रेषण। सब रिपीटेड क्वेश्चन है। निम्नलिखित में कौन सा किसी कार्यस्थल में संप्रेषण की एक बाधा नहीं है? सक-, सक्रिय श्रवण। निम्नलिखित में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या होगी? तो इसे आप सॉल्व करेंगे, आप सॉल्व कीजिए, अंडर रूट फाइव इसमें पुट करना होता है, अंडर रूट में फाइव सेवन सेवन सिक्स रख दीजिए और बटा नाइनटीन कीजिए तो आपका सही उत्तर चार आ जाएगा। कौन सा सही क्रम है? तो पहले पकाया जाता है, फिर चबाया जाता है, फिर जब उसके बाद से उसे पचाया जाता है, तो डी। पौधा एक वनस्पति जीवधारी है, यह अलंकारिक परिभाषा का उदाहरण है। प्लस और ये, ये रीजनिंग के काफ़ी, ये आसान क्वेश्चन था रीजनिंग का, आप सही उत्तर इसका होगा। बस ये प्लस की जगह आप क्या किए, जैसे जैसे दे रहा है वैसे वैसे कर दीजिए, प्लस की जगह मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, आपका सही उत्तर बी नजर आ जाएगा। कमला रवि की पत्नी नहीं है, प्रेमलता रवि की माँ है, सीता प्रेमलता की एकमात्र पुत्रवधू है, सही उत्तर सीता रवि की पत्नी है सी। बयासीवां का सही उत्तर है सी, कुछ बहाद सिपाही बहादुर नहीं होते। भारतीयों का अमीर, गरीब, बुद्धिमान तथा मंद बुद्धिमान, ये देखिए मंद बुद्धिमान व्याकरण की हिंदी के दृष्टिकोण से गलत शब्द है। मंद बुद्धिमान क्या होता है? मंद एक साथ और बुद्धिमान, ये मंद बुद्धिमान, ये व्याकरण के दृष्टिकोण से ये क्वेश्चन गलत हो जाता है, व्याकरण के दृष्टिकोण से ये क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो मंद बुद्धि में विभाजन क्या है? तो ये है मिश्रित विभाजन, ठीक। तो तिरासी का सही उत्तर हो जाएगा ए।
चौरासी का सही उत्तर हो जाएगा सी। चौरासी का देखिए, चौरासी में डाउट है, या तो बी या तो सी। देखते हैं क्या होता है, आयोग डिसाइड करता है। मुझे तो इसका सही उत्तर सी लग रहा है। पचासी का सही उत्तर है सी। ये देखिए सभी कवि आलसी, इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, दोनों ही कथन असत्य है। छियासी का सही उत्तर भी सी होगा। सत्तासी का सही उत्तर आप इसको सॉल्व करेंगे, बड़ा इजी है, चार सौ इक्यासी। अट्ठासी का सही उत्तर टी डब्ल्यू जेड यानी सी हो जाएगा। नवासी का सही उत्तर मंगलवार हो जाएगा, ये भी काफ़ी इजी है। नब्बे का आप एक एक दिन का गैप करके देखिए, नब्बे हो जाएगा, ये सॉरी मंगलवार हो जाएगा। नब्बे का सही उत्तर इसमें पुट कर दीजिए एफ एस एस। मैंने एक मेथड बताया था अपने स्टूडेंट्स को जो वहाँ भेजा गया था। मैंने लास्ट समय अपने टेलीग्राम चैनल पे एक जो सॉल्व पेपर भेजा था CSAT का, उसमें मेथड बताया था कि जब भी अंग्रेजी जितनी आए पहले ए से जेड तक लिख लीजिए, एक से छब्बीस तक, ऐसे करके तीन चार क्वेश्चन पूछे गए हैं। इक्यानवे का सही उत्तर है पिता और पत्नी डी। बयानवे का सही उत्तर बी है, सत्ताईस। तिरानवे का सी है, सेवन इस टू थ्री। चौरानवे का सही उत्तर बी हो जाएगा, तीन सौ बीस। पंचानवे का सही उत्तर डी हो जाएगा, टू पाई। छियानवे का सही उत्तर देखिए ये मैं नहीं कर पाया, इसमें डाउट है, आपको अगर सही उत्तर मिले तो बताइएगा ज़रूर मुझे। सत्तानवे का सही उत्तर डी है, एक हो जाएगा। अट्ठानवे का सही उत्तर सी यानी एक सौ छियानवे। निन्यानवे का सही उत्तर x plus three, x plus three यानी सी। और सौ का सही उत्तर minus one by two, minus one by minus one यानी सी। तो दोस्तों इससे आप मैच करा लीजिए कि कितना नंबर आपका बन रहा है, कितने मार्क्स बन रहा है। कहीं आप भी तो थोड़े बॉर्डर पे नहीं, मैं दुआ करूंगा कि सभी लोग तैंतीस से ऊपर पाएँ ताकि फर्स्ट पेपर की कॉपी के अनुसार उनकी मेरिट बन जाए। तो चलिए दोस्तों ठीक है, इसका पीडीएफ आपको रात तक भेज दिया जाएगा। और टेलीग्राम पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, इसे शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।